हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि SELL ON RISE जो हमारा STRATEGY होता है उस STRATEGY को यूज करके हम PROFIT कैसे बना सकते हैं और SELL ON RISE के बेसिस पे TRAP भी बिछाया जाता है तो उस TRAP से हम कैसे बच सकते हैं, ये दोनों पॉइंट को हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं। क्योंकि बहुत सारे लोग SELL ON RISE करना चाहते हैं, करना जानते हैं, लेकिन ये नहीं जानते हैं कि कब SELL ON RISE करना है और कब SELL ON RISE नहीं करना है। एज ए रिजल्ट वो जितना PROFIT कमाते हैं वो सारा PROFIT नुकसान में चला जाता है, वो सारे PROFIT को लूज कर देते हैं। तो आज हम इसी पॉइंट को क्लियर करने जा रहे हैं कि कब आपको SELL ON RISE STRATEGY का यूज करना है और कब आपको SELL ON RISE STRATEGY का यूज नहीं करना है। चलिए इस कॉन्सेप्ट को डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका देख सकते हैं निफ्टी 50 का चार्ट है और 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। 15 मिनट टाइम फ्रेम के बेसिस पे आप तो इंट्राडे ट्रेडिंग आसानी से कर सकते हैं और इसके बेसिस पे चाहो तो आप स्विंग ट्रेडिंग भी कर सकते हो। और ये जो चार्ट है आपका SELL ON RISE, इसको आप किसी भी टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं, 15 मिनट, 1 our, 2 our, 4 our और इवन 1 डे में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। यानी यहाँ पे टाइम फ्रेम का कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, जिस भी टाइम फ्रेम में आप ट्रेड करते हैं वहाँ पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बस जो कंडीशंस मैं आपको बता रहा हूँ वो कंडीशंस आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले आपको समझना है कि SELL ON RISE होता क्या है। बहुत सारे लोगों को ये कॉन्सेप्ट ही समझ में नहीं आता। यानी जब मार्केट में हमें गिरावट देखने को मिले और इस गिरावट में छोटा सा जो अपसाइड मूव दिखाता है मार्केट, जिसमें जो डाउन ट्रेंड है उसमें कोई चेंजेस ना हो, तो ये जो अपसाइड मूव दिखाता है यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मिलता है सेल करने का। यानी यहाँ पे हम हायर लेवल पे सेल करते हैं, उसके बाद वापस से प्राइस आपका नीचे गिरने लगता है, फिर थोड़ा सा अपसाइड मूव दिखाता है, इस अपसाइड मूव में हम सेल करके मैक्सिमम PROFIT बनाते हैं, फिर प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गिरने लगता है। तो यही सारा आपका क्या कहलाता है, SELL ON RISE STRATEGY। यानी यहीं पे जो थोड़ा बहुत अपसाइड मूव दिखाया, जो थोड़ा बहुत राइज आया है, उस राइज में हमें क्या करना, सेल करना। और ये हमें करना कब है, जब हमें क्लियर कट डाउन ट्रेंड देखने को मिले, तभी आपको ये काम करने की जरूरत है। लेकिन यहाँ पे होता क्या है, कई बार मार्केट गिर रहा होता, उसके बाद मार्केट में आपका रिवर्सल आ जाता है, यानी यहाँ पे जो ट्रेंड होता है वो ट्रेंड आपका चेंज हो जाता है। यहाँ पे डाउन ट्रेंड रहता है लेकिन यहाँ पे अप ट्रेंड आ जाता है। अब बहुत सारे लोग इसको क्या समझ लेते हैं, इसको शॉर्ट कवरिंग समझ लेते हैं, यानी ये लोग यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे क्या कर देते हैं, सेल कर देते हैं। एज ए रिजल्ट प्राइस आपका कंटिन्यू ऊपर चलते रहता है और आपका यहाँ पे एसएल हिट हो जाता है और आप अल्टीमेटली जो भी PROFIT कमाए सारा PROFIT खत्म करके आप लॉस में चले जाते हो। तो यहाँ पे हमें क्या फाइंड करना है, अगर हमें इस लॉस से बचना है तो सबसे पहले हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है शॉर्ट कवरिंग, यानी कब हमें शॉर्ट कवरिंग देखने को मिल रहा है। शॉर्ट कवरिंग क्या होता है मैं आपको जस्ट बता रहा हूं, और कब हमें रिवर्सल देखने को मिल रहा है, यानी हमें यहाँ पे रिवर्सल और शॉर्ट कवरिंग को आइडेंटिफाई करना। शॉर्ट कवरिंग क्या होता है, प्राइस आपका नीचे गिर रहा है, अब जो भी लोग इस पॉइंट, इस पॉइंट, इस पॉइंट या इस पॉइंट कहीं पे भी सेल किए होंगे वो क्या करेंगे, वो मार्केट से एग्जिट करेंगे। अब वो मार्केट से एग्जिट कैसे करेंगे, सेल तो ऑलरेडी कर दिया, मार्केट से एग्जिट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, उनको बाई करना पड़ेगा, और वही सारे लोग यहाँ पे बाई करते हैं। इसके कारण से मार्केट में डिमांड थोड़ा सा बढ़ता है और प्राइस आपका ऊपर जाता है, ज़्यादा ऊपर नहीं जाता, थोड़ा सा ऊपर जाता है। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, शॉर्ट कवरिंग। मतलब जब भी हमें पता चल जाए मार्केट में शॉर्ट कवरिंग हो रहा, मतलब जो अपसाइड मूव है वो लिमिटेड अपसाइड मूव है, ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगा, फाइनली प्राइस को नीचे साइड की तरफ ही आना। लेकिन अगर हमें पता चल जाए कि यहाँ पे रिवर्सल है और इसके बाद प्राइस ऊपर जा रहा, मतलब प्राइस अब यहाँ से नीचे आने वाला नहीं है, रिवर्सल है, that means यहाँ से अप ट्रेंड दिखाने वाला है। तो हमें कब SELL ON RISE करना और कब SELL ON RISE नहीं करना, ये समझने के लिए हमें शॉर्ट कवरिंग और रिवर्सल को समझना होगा। तो चलिए इस कॉन्सेप्ट को यहाँ पे हम समझते हैं। तो सबसे पहले जो डाउन ट्रेंड है उसको आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, सारा कुछ सिस्टमैटिक तरीके से आपको देखना है, ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, बस सिंपल सा लॉजिक आपको अप्लाई करना है। डाउन ट्रेंड आइडेंटिफाई करने के लिए आपको देखना है कि आपका लोअर लो और लोअर हाई, ये दो पैटर्न हमें कंटिन्यू दिखना चाहिए। जब तक ये दोनों पैटर्न कंटिन्यू है तब तक आपका डाउन ट्रेंड कंटिन्यू है, और जब तक डाउन ट्रेंड कंटिन्यू है तब तक आप क्या कर सकते हैं, आप SELL ON RISE कर सकते हैं। यानी जो भी आपका राइज दिख रहा वो किस कारण से आ रहा, वो आपका आ रहा शॉर्ट कवरिंग के कारण से। अगर आपका लोअर हाई या लोअर लो दोनों में से कोई एक पैटर्न भी आपका टूट जाता है तो आप समझ सकते हैं ये जो आपका प्राइस ऊपर जा रहा वो आपका रिवर्सल भी हो सकता है। उस टाइम पे SELL ON RISE आपको अवॉइड करने की जरूरत है। तो कब आपको SELL ON RISE करना कब नहीं करना वो आप लॉजिकली यहाँ पे समझ गए। अब हम एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे हमने निफ्टी के 15 मिनट टाइम फ्रेम पे आए और यहाँ पे हम बात करें 26 ऑफ सितंबर की, यानी सितंबर मंथ की यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं। प्राइस यहाँ पे आपका नीचे साइड की तरफ आ रहा है, यानी डाउन ट्रेंड कंटिन्यू है। उसके बाद प्राइस आपका गैप डाउन लिया और उसके बाद प्राइस आपका एक रेंज में मूव करने लग गया। यहाँ पे आपका एक हाई बना है, फिर प्राइस ऊपर गया, इसी के आसपास ये दूसरा हाई बनाया है। अब जैसे ही इसके आसपास तीसरा हाई का फॉर्मेशन होगा, हम क्या करेंगे, हम इससे थोड़ा सा ऊपर एसएल रख के हम प्राइस जैसे ही देखेंगे नीचे आ रहा, हम इस लेवल के आसपास सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि दो बार पहले भी इस लेवल को टच करके प्राइस नीचे साइड की तरफ आया है, यानी यहाँ पे हम इस सिचुएशन को देखते हुए सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं for the target price of this one. इस टारगेट प्राइस के लिए हम जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हमें SELL ON RISE वाला STRATEGY का अप्लाई करना है।
तो उसके लिए हमें क्या देखना होगा, लोअर लो और लोअर हाई पैटर्न। तो देखिए उससे पहले आपका लो यहाँ पे बना था, अब इससे नीचे गया है और यहाँ पे आपका लो बना दिया। That means to lower low pattern हमें आइडेंटिफाई हो गया। अब हमें लोअर हाई पैटर्न आइडेंटिफाई करना होगा। यहाँ पे हाई ये बना है, मतलब अब अगर इससे नीचे कहीं पे भी हाई बनता है और वहां से प्राइस अगर नीचे आने लगता है तो हमें क्या कंफर्म हो जाएगा कि ये लोअर हाई पैटर्न भी बना दिया और वहीं से हम SELL ON RISE STRATEGY की शुरुआत करेंगे। अब लो बना के प्राइस आपका ऊपर जाने लग गया। अब जब ये प्राइस ऊपर जा रहा है तो दो चीज़ हो सकता है, आपका short covering that means to SC हो सकता है या फिर आपको ये रिवर्सल भी देखने को मिल सकता है। तो कौन क्या है, शॉर्ट कवरिंग है रिवर्सल, कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? प्राइस ऊपर गया, यहाँ पे इसने हाई बनाया, उसके बाद प्राइस आपका नीचे आने लग गया, यानी जैसे हमने देखा है कि इस हाई को ब्रेक नहीं किया उससे पहले ही हाई बना के नीचे आ गया। That means तो ये आपका शॉर्ट कवरिंग है और यहाँ पे हमें SELL ON RISE के लिए जाना है, यानी ये जो आपका अपसाइड मूव दिखाया इस अपसाइड मूव में हमें सेल साइड की तरफ जाना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस लेवल के आसपास हम सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे और जो प्रीवियस हाईएस्ट पॉइंट है वो हमारे लिए एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा और जो आपका लो बना है वो हमारे लिए क्या काम करेगा, टारगेट प्राइस के रूप में काम करेगा। तो इस तरीके से हम इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं और इस एसएल के लिए जा सकते हैं। एसएल छोटा सा है और टारगेट बिग है, यानी रिस्क रिवॉर्ड भी हमारे काफ़ी हद तक फेवर में ही मूव कर रहा है। अब उसके बाद क्या हुआ, प्राइस आपका फिर से नीचे आया, फिर से आपका प्रीवियस लो से नीचे लो बना है, that means to lower low pattern continue है। अब वापस से हम हाई देखेंगे, जैसे ही इस हाई से नीचे कोई एक हाई बनेगा जहां से प्राइस आपका नीचे आने लगेगा, फिर यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। अब देखिए फिर इससे नीचे आपका यहाँ पे हाई फॉर्मेशन किया, that means to lower high pattern continue है, डाउन ट्रेंड कंटिन्यू है और ये जो अपसाइड मूव दिखाया है इस अपसाइड मूव में हम SELL ON RISE STRATEGY का इस्तेमाल करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि यहाँ पे हमें शॉर्ट कवरिंग देखने को मिला है और ये आपका रिवर्सल नहीं है, इसका कंफर्मेशन हमें दे दिया है। फिर जैसे यहाँ से प्राइस आपका नीचे जाने लगेगा इस लेवल के आसपास हम सेल साइड की तरफ ट्रेड लेंगे। इससे प्रीवियस हाई जो ये पॉइंट है एसएल के रूप में काम करेगा और इसका लोएस्ट पॉइंट हमारे लिए टारगेट प्राइस के रूप में काम करेगा। तो यहीं पे आपका टारगेट प्राइस आपका हिट होता हुआ दिख गया। अब उसके बाद वापस से प्राइस आपका यहाँ से गैप अप लेके यहीं पे ओपन हुआ, लेकिन जो गैप अप लेके ओपन हुआ उसके बाद यहीं पे आपका एक हाई बना है जो कि प्रीवियस हाई से नीचे है, that means to lower high pattern अभी भी कंटिन्यू चल रहा है। लेकिन यहाँ पे एक काम हुआ है कि जो लोअर लो पैटर्न था वो काफ़ी हद तक आपका ब्रेक हो गया है। तो अगर आप यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं तो थोड़ा सा सतर्क होकर ट्रेड करने की जरूरत है और ट्रेंड लाइन भी काफ़ी हद तक है, तो यहाँ पे रिस्क थोड़ा सा बढ़ जाता है। अब जो लोग रिस्की ट्रेडर है वो इनके लिए यहाँ पे ट्रेड बनता है। अब जैसे ही रिस्की ट्रेडर के लिए ट्रेड बनता है, मतलब हम यहाँ पे एक ओवरऑल कंक्लूड कर सकते हैं कि जो बॉटम फॉर्मेशन है वो काफ़ी हद तक यहाँ पे नज़दीक आ रहा है, क्योंकि पहले हमें काफ़ी आसानी से लोअर लो और लोअर हाई दिख रहा था, दोनों में से एक का साथ छूट गया। अब एक के बेसिस पे हम चाहे तो ट्रेड कर सकते हैं या नहीं तो आप यहीं पे अवॉइड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे प्राइस जैसे ही नीचे आने लगी हम थोड़ा सा ज़्यादा कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे, उसके बाद सेल साइड की तरफ जाएंगे।
और ये जो हाईएस्ट प्रीवियस हाईएस्ट पॉइंट एसएल के रूप में काम करेगा और हम इस टारगेट प्राइस और इस टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे जिसको ये आसानी से हिट कर दिया है। अब वापस से यहाँ से प्राइस आपका ऊपर जाने लग गया और ऊपर जाने से पहले देख सकते हैं एक और आपका यहाँ पे हाई बना था जो कि हमें बता रहा है कि लोअर हाई पैटर्न कंटिन्यू है। और लो की बात करें तो फिर से आपका इस लो से नीचे एक और लो बना दिया, that means तो फिर से आपका लोअर लो पैटर्न भी कंटिन्यू कर लिया। अब प्राइस आपका ऊपर जा रहा, अब ऊपर जा रहा दोनों में से कुछ भी हो सकता है, शॉर्ट कवरिंग या फिर रिवर्सल। अगर इस हाई को ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकल गया that means तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमें रिवर्सल देखने को मिलेगा, लेकिन हमें पहले आइडिया नहीं होगा तो इस लेवल के आसपास आएगा। अगर यहाँ से ये देखिए ये ग्रीन कैंडल फॉर्म किया लेकिन ये ग्रीन कैंडल नीचे गया है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे और इस लेवल के आसपास सेल साइड की तरफ जाएंगे। ये जो पॉइंट होगा हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा। तो यहाँ पे हमारा फाइनली एसएल हिट होगा, यानी हमारा एक बार यहाँ पे एसएल डेफिनेटली हिट होगा, वो भी छोटा सा हिट होगा, इतना बड़ा हमारा एसएल बनेगा। लेकिन इससे पहले हमने कितनी बार प्रॉफिट लिया, एक बार, दूसरी बार, तीसरी बार, और यहाँ पे आप फोर्थ टाइम ले सकते हैं। यानी हमने इससे पहले तीन से चार बार प्रॉफिट कमाया और एक बार मेरा छोटा सा यहाँ पे एसएल हिट हुआ, तो हम ओवरऑल बहुत ज़्यादा प्रॉफिट में हैं। तो इस तरीके से आप SELL ON RISE STRATEGY के बेसिस पे ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जो एसएल रखना है, जो आपको स्टॉप लॉस रखना है, काफ़ी छोटा सा रखना है। और यहाँ पे हमने क्या देखा, जैसे इस हाई को ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकला, हमने क्या देखा कि यहाँ पे हमें रिवर्सल देखने को मिल गया। अब चाहो तो आप इस रिवर्सल को भी प्ले करते हुए ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो। ये ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉ किया, यहाँ पे हम बाई करने की जल्दबाजी नहीं करेंगे। जैसे ही प्राइस इसको भी ब्रेक करके ऊपर निकला, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जा सकते हैं। और इससे पहले जो हाई है, ये पहला टारगेट प्राइस रहेगा, ये दूसरा टारगेट प्राइस रहेगा और ये तीसरा टारगेट प्राइस रहेगा। और इसने सारे टारगेट प्राइस को हिट कर दिया। तो यहाँ पे जो हमारा छोटा सा लॉस हुआ है, उस लॉस को यहाँ पे हम रिकवर भी कर सकते हैं, जो ट्रेंड चेंज हुआ उस ट्रेंड के साथ जाते हुए। तो इस तरीके से यहाँ पे आप SELL ON RISE कर सकते हैं। और यहाँ पे भी देखिए वापस से डाउन ट्रेंड शुरू हुआ, फिर प्राइस आपका ऊपर गया और यहाँ पे जो हाई बना था उससे नीचे यहाँ पे आपका हाई बना, यानी लोअर हाई बना, फिर प्राइस नीचे गिरने लग गया। तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जा सकते हैं, लेकिन हमारा टारगेट यही होगा। तो जितना हमारा एसएल बनेगा सेम अमाउंट ऑफ टारगेट बनेगा, यानी रिस्क रिवॉर्ड हमारे फेवर में नहीं है। तो यहाँ पे हम ट्रेड लेने को तो ले भी सकते थे अगर हमें टारगेट थोड़ा सा बिग मिलता तो, लेकिन हमारा टारगेट बिग नहीं था, इसलिए यहाँ पे हम ट्रेड अवॉइड करेंगे। ऐसा ही हम मल्टीपल एग्जाम्पल देख सकते हैं। अगर हम यहाँ पे टीसीएस की बात करें तो टीसीएस में भी आप देख सकते हैं कि प्राइस आपका नीचे से ऊपर गया है, उसके बाद यहाँ पे आपका एक हाई फॉर्म किया है और बीच में यहाँ पे भी गिरावट दिखा है, यहाँ पे इसका रिसेंट लो है।
तो इस लो को ब्रेक करते हुए प्राइस नीचे आया, that means to lower low pattern बनाया और फिर यहाँ से ऊपर गया, प्रीवियस हाई से नीचे लोअर हाई बना दिया। That means to हमें लोअर हाई और लोअर लो देखने को मिल गया। और ये हमें क्या दिखा रहा है, ये हमें दिखा रहा है कि यहाँ पे हमें क्लियर कट जो डाउन ट्रेंड है वो कंटिन्यू चला आ रहा है। अब ये जो प्राइस आपका थोड़ा सा अपसाइड मूव दिखाया, ये देख के हमें लग गया कि आपका क्या है, ये हमारा शॉर्ट कवरिंग, यानी यहाँ पे अभी रिवर्सल देखने को नहीं मिला है। तो जैसे ही यहाँ से प्राइस आपका नीचे जाने लगेगा आप सेल साइड की तरफ ट्रेड ले सकते हो, ये टारगेट प्राइस रहेगा और ये पॉइंट हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा। तो ऐसे ही आप ग्रेजुअली हर एक लेवल्स पे यहाँ पे आपका सेल साइड की तरफ ट्रेड ले सकते हो, प्रीवियस जो हाई है या फिर इस हाई को भी आप एसएल के रूप में भी रख सकते हो। फिर यहाँ पे भी आप सेल साइड की तरफ जा सकते हो, ये हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा या फिर ये एसएल हो जाएगा और हम ग्रेजुअली जो भी लो बना उस लो टारगेट प्राइस के लिए जाते रहेंगे। उसके बाद फाइनली आपका क्या हुआ, यहाँ पे प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ गया और जो भी प्रीवियस हाई बना था उस हाई को ब्रेक करते हुए ऊपर निकल गया। That means तो यहाँ पे हमारा एक एसएल हिट होगा, लेकिन हमें ओवरऑल उससे पहले मल्टीपल टाइम हमने ऑलरेडी प्रॉफिट बना लिया है। तो ऐसे ही आपको SELL ON RISE STRATEGY का रेगुलर बेसिस पे इस्तेमाल करना, आपका एक बार एसएल हिट होगा लेकिन उससे पहले हम मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आप टेक्निकल एनालिसिस सीखना चाहते हैं डिटेल से फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, तो उसके लिए हमने स्पेशल सा कोर्स डिजाइन किया। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप equity2Commodity को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे जाके आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और आपको टेक्निकल एनालिसिस का बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक कोर्स मिल जाएगा। उसके साथ साथ आपको फ्यूचर ऑप्शंस का भी अलग से मिल जाएगा। अगर आपको पूरा स्टॉक मार्केट सीखना फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, तो उसके लिए भी हमने अलग सा कोर्स डिजाइन किया है। तो एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके कोर्स को जरूर विजिट कीजिए। और हमने कोर्स को इस तरीके से डिजाइन किया है कि आप ये सारा कुछ देखने के बाद इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में काम कर सकते हैं और स्टॉक मार्केट अपना कैरियर भी बना सकते हैं। सो, हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके एक बार जरूर विजिट कीजिए। कोर्स पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके एनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।